तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार जोरदार तरीके से मेरे सभी SSB एस्पिरेंट का। SSB सीरीज लगातार मैं आपके सामने लेके चल रहा हूं और मेरी पूरी कोशिश यही है कि इन सारी वीडियोस की मदद से मैं आपको हेल्प कर सकूं एग्जैक्टली कि SSB को लेके जो एक आपके जहन में डर समाया हुआ है वो डर खत्म हो और आप कॉन्फिडेंट हों, प्रिपेयर्ड हों और एग्जैक्टली अपने इंटरव्यूइंग ऑफिसर को और पूरे SSB प्रोसीजर के दौरान आप एक बेहतर इंप्रेशन और बेहतर इम्पैक्ट अपने एसेसर पे आप डाल सकें और शायद वही सबसे बड़ा कारण आपके रिकमेंडेशन का बनेगा। इसी कड़ी में आज अगला वीडियो लेकर मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है, the 10 ways to stay calm in the SSB personal interview. Exactly मैंने उस चीज़ को किया है क्योंकि अक्सर देखा गया है कि जब Personal Interview सेशन होता है तो बच्चे रूम में एंटर करने से पहले जो बाहर का वेटिंग टाइम होता है तभी से उन पर इतना ज़्यादा प्रेशर, इतना स्ट्रेस्ड आप हो जाते हैं कि जो आपका नेचुरल परफॉर्मेंस होता है वो कहीं ना कहीं गायब हो जाता है और शायद ये रिजेक्शन का एक बड़ा कारण बन जाता है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर Personal Interview का उद्देश्य क्या है और ख़ुद की पर्सनैलिटी को कैसे काम रखते हुए, रिलैक्स रखते हुए आपको अपने रियल पर्सनैलिटी को शो करना है जो आपके रिकमेंडेशन का सबसे बड़ा कारण बने। तो चलिए आज बिना देरी किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, लास्ट तक बने रहिएगा और अपने सभी SSB के प्रिपरेशन करने वाले दोस्तों को जरूर ये वीडियो शेयर करिए, उनको मदद करेगी SSB उनके परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं 10 ways to stay calm in the SSB personal interview. तो सारे पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। इंटरव्यू का जो बेसिकली हम एम समझते हैं तो एग्जैक्टली उद्देश्य ही होता है कि आपके अंदर की जो OLQs हैं, 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ हैं, उनको डायरेक्टली इनडायरेक्टली सब्जेक्टिव कन्वर्सेशन के माध्यम से इंटरव्यूइंग ऑफिसर जानने की कोशिश करता है। कहीं ना कहीं this test intend to the जज the mental calibre of a candidate by a competent unbiased officer. तो बिल्कुल आपके अंदर का जो एक कहते हैं ना कॉम्पिटेंट कैरेक्टर है, जो एक पर्सनैलिटी आपकी है एक्चुअल, क्योंकि बाकी जितने भी टेस्ट हैं उनमें वन टू वन इंटरेक्शन इतना ज़्यादा नहीं है। साइकोलॉजी पूरी तरह से आपके राइटिंग पे बेस्ड है, जीटीओ पूरी तरह से आपके टास्क और पर्सनल बिहेवियर पे बेस्ड है। बट जो वन टू वन इंटरेक्शन की बात आती है और इतना लंबा समय जब आप एक ऑफिसर के साथ एक पर्टिकुलर केबिन में या रूम में गुजारते हैं तो कहीं ना कहीं आपके रियल फेस और रियल पर्सनैलिटी का एक असल जो है फेस निकल के आता है। कहा भी जाता है कि now once you are in the interview room the IO may offer a handshake and ask you to be seated in the hot seat. बिल्कुल आप जब पहुंचते हैं तो ऐसा नहीं कि इंटरव्यूइंग ऑफिसर आपको रिजेक्ट करने के लिए बैठा है, वो आपको सेलेक्ट करने के लिए बैठा है और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ, एनर्जी के साथ वो आपसे शेक हैंड करते हैं। और एग्जैक्टली हॉट सीट मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि हॉट सीट तो वो हो जाती है। Your palms may be sweaty, हो सकता है आपके जो हथेली है उनमें पसीना हो रहा उस मोमेंट पे। वॉइस सेकी, हो सकता है आपकी आवाज़ शुरू में लड़खड़ा रही हो। Face flushed and mouth pursed, your heart is racing and stomach is tossing. तो एग्जैक्टली ये सब सिचुएशन बन सकती है कि भाई पेट में गुड़गुड़ाहट चल रही है, अजीब सा सर ऊप सांस टाइप का हो रहा है और कहीं ना कहीं हार्ट बीट बढ़ चुकी है। ये सारे मूवमेंट होंगे, इसको लेके घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये एक जेन्युइन प्रक्रिया है। बट इन परिस्थितियों के होने के बावजूद अपने आप को इंटरव्यू में एक सही तरीके से प्रेजेंट करना दैट इज इंपॉर्टेंट। तो चलिए आज उन्हीं कुछ खूबियों को आपके सामने मैं लेके आऊँ। जैसा मैंने कहा, आपसे वादा किया कि complete सेशन मैं आपसे हिंदी में रख रहा हूँ बिकॉज बहुत बड़ा क्राउड है हमारे देश के अंदर जो हिंदी भाषा का है और एग्जैक्टली वो आर्म फोर्सेज में ऑफिसर बनना चाहता है और वो कैपेबल भी है, बट कहीं ना कहीं लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग की वजह से उसे लगता है कि शायद मैं ये कर ही ना पाऊँ। तो मेरा उद्देश्य है, मेरे सभी यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, हरियाणा जितने भी बच्चे हैं जो हिंदी भाषी क्षेत्र से हैं, मैं सबको वादा करना चाहता हूँ कि मैं आपको ईजिली और आसान भाषा में समझाऊंगा कि आखिर SSB interview की प्रोसीजर जो है वो क्यों इतना रियल है, ओरिजिनल है और जेन्युइन है। बस आपको ईमानदारी के साथ खुद को प्रेजेंट करना है और बेस्ट प्रूव करना है। तो चलिए, अब ये सारी सिचुएशन आपके साथ हो चुकी है और हॉट सीट पे आप बैठ चुके हैं। ओह, you are nervous, because nervous तो होना है। So in order to the perform well in the SSB interview, कहते हैं you need to be free yourself from the anxiety being an an interview. कहते हैं ना, सबसे पहले तो खुद को आज़ाद महसूस कराओ, <clears throat> रिलैक्स करो कि ठीक है यार, यही मोमेंट है, यही दिन है, डरना क्या है, कोई जान थोड़ी ना ले लेगा। सर जो तैयारी है, जो मैं मेहनत करके आया हूँ, मुझको उसको ईमानदारी के साथ रखना है। हाँ, बट ये कॉन्फिडेंस भी कब आता है? जब आपकी प्रिपरेशन सही ढंग से हो। अमूमन मैं ये आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए बोल तो रहा हूँ, बट मैं उनके लिए बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ जो प्रिपरेशन नहीं करते हैं और ओवर कॉन्फिडेंस में अपने आप को लेके जाते हैं, वो गलत है। आपको बेहतर प्रिपरेशन के साथ जाना है जिससे कि आप उस इंटरव्यू में अच्छा कर पाएँ। Staying cool and calm during the interview projects air आप confidence and that is appealing in the candidate. मुझे लगता है कि जब आप तैयारी करके जाते हैं, कूल होते हैं, काम होते हैं, चेहरे पे मुस्कुराहट होती है, क्योंकि आपको पता होता है आप तैयार हो इसके लिए। तो let's discuss way to stay calm and during the SSB interview. तो शुरू करते हैं बिना देरी किए। तो सबसे पहला ही मैंने स्टेटमेंट यहाँ रखा है कि बी प्रिपेयर्ड। कहते हैं तैयारी एक ऐसी चीज़ है ना जो आपको इतना कॉन्फिडेंट करती है कि आप मान लेते हैं कि मैं ये चीज़ कर सकता हूँ। और ऐसा नहीं कि इंटरव्यू के जो क्वेश्चंस हैं वो कहीं बहुत दूर दराज चीज़ों से आ रहे हैं, ये complete आपकी पर्सनैलिटी और आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन क्वेश्चनायर जो आपने भरा है पीआईक्यू फॉर्म, उस पर ही बेस्ड होता है। तो आपको अपने विषय में प्रॉपर ढंग से जानना है, अपनी सराउंडिंग को आपको अच्छे ढंग से जानना है। और रैपिड फायर राउंड के दौरान यही होता ही है, आपका इंटरेस्ट, आपका डेडिकेशन, आपकी एजुकेशन, आपकी फैमिली बैकग्राउंड, के लाइफ के विजन, प्रॉस्पेक्ट, आपको स्वयं अपने विषय में पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली आप हैं क्या। यही है आपका बी प्रिपेयर्ड, बिकॉज वो आपकी पर्सनैलिटी ही जानने की कोशिश करेंगे इंटरव्यू के दौरान। हाँ, बच्चे कभी भी कहते हैं सर जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आते हैं, करंट के आते हैं, बिल्कुल वो भी एक पार्ट है, हम उस पर भी आएंगे, बट अल्टीमेट पहला जो इंट्रैक्शन है उसमें तो पर्सनली आप ही के विषय में सारी बात हो रही है। अगर आप खुद को भी नहीं प्रोजेक्ट किए हैं, खुद को भी नहीं तैयार किए हैं, तो फिर तो ये गलत है। तो मैं हमेशा कहूँगा कि आप अपने आप को बढ़िया ढंग से प्रिपेयर रखिए and prepare in every way, because preparation आपको बहुत मदद करती है आपके परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए। फिर आता है रिहर्स। कहते हैं एक अच्छा परफॉर्मर वही होता है, और कॉन्फिडेंस जो वर्ड है ना, वो कहीं ना कहीं आपके प्रैक्टिस से ही आता है। और अक्सर सुनते आ रहे हो ना बचपन से कि practice make a man perfect. तो भाई एक बार वो सारे क्वेश्चंस तो हैं ही, मैंने कई सीरीज़ बनाई है वीडियो की जहाँ स्पेशली मैंने बताया है कि इंटरव्यू में क्वेश्चंस क्या होते हैं, रैपिड फायर राउंड के अंदर क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किन किन सेगमेंट से क्वेश्चन होते हैं, सी वन से लेके C two, C three, C five, C six, C four, सारा मैंने समझा रखा है कि किस किस सेगमेंट से क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं। तो ऐसा नहीं कि आपसे कोई अजूबा क्वेश्चन होगा, वही क्वेश्चंस आपसे भी होने हैं, बस आपको उसको तैयार रखना। अब रिहर्स का मतलब ये नहीं कि रट्टू तोता की तरह आप रट के जाइए। मेरा ये सोचना है कि अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है आम क्वेश्चंस की, हाँ भाई अपने शहर के विषय में बताइए आप। तो जानना अपने शहर के विषय में मोटा मोटा कोई बुरी बात नहीं, उसको रिवाइज कर लेना कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है ना। आपसे मोटा मोटा पूछा गया कि भाई why do you want to join the arm forces, army, navy, airforce, तो ये आपकी तैयारी है कि आपको क्यों ज्वाइन करना है, ये आपका अपना एक डिसीजन है। तो मुझे लगता है उस आउटलाइन पे काम करके जाएं, रिहर्स करके जाएं तो आपको मदद मिलेगी। तो दो बातें ध्यान रखिएगा, बी प्रिपेयर्ड एंड रिहर्स, ध्यान देते चलिए। और मुझे लगता है कि अगर इन बातों को ईमानदारी से बच्चा आप करके जाओगे, I am really giving you hundred percent promise मेरे बच्चा कि आप बेस्ट करके आओगे यार, आपका कॉन्फिडेंस लेवल ही अलग लेवल का जाएगा। तो ये मत घबराओ, बहुत अंग्रेजी बहुत Hindi, it's all about the preparation and the reality. आइए और आगे बढ़ते हैं। Eliminate the fear of unknown. ध्यान रखना कि there is, there could be many things that mean you are not capable to know about that. बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपको नहीं पता होंगी, बट मुझे लगता है उस चीज़ को लेकर नर्वस नहीं होना है। नहीं पता है तो ठीक है, नहीं पता है, आप उसको एक्सेप्ट भी कर सकते हो, एडमिट भी कर सकते हो ऑनेस्टली। हाँ, बट साथ ही साथ प्रॉमिस भी कि sir next time I will prepare, I will update about it. Next time क्या सर मैं इसके विषय में पढ़ूंगा और खुद को अपडेट करूंगा, ये प्रॉमिस करना भी आपका ज़रूरी हो सकता है कि आप कॉन्फ्रेंस राउंड में हो और वही मोमेंट फिर से हो जाए, वही क्वेश्चन उसी टॉपिक पे आपसे हो जाए और आपने कॉन्फिडेंटली उस समय उस चीज़ का जवाब दे दिया हो, तो आप रिकमेंडेशन की ओर बढ़ते हैं। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ को लेकर नर्वस नहीं होना है। और जब आप बाहर बैठ करके वेट कर रहे हैं तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अपने टर्न से पहले अपने जितने भी थॉट्स हैं, अपनी क्या-क्या चीज़ें आपको अच्छे से बतानी है, क्यों वो आग, वो पैशन है आपके अंदर फौज को ज्वाइन करने का, ये आपकी ही जिम्मेदारी है। तो मुझे लगता है eliminate the fear of unknown. बहुत सारी चीज़ें होंगी जो नहीं पता होंगी, जिनके विषय में अपडेट नहीं होंगे, तो उसको लेकर डरने की आवश्यकता नहीं, उसको एलिमिनेट करो। जो पता है उस पर कॉन्फिडेंट होना है, जो नहीं पता उसके विषय में फिर से तैयार होना है। This is the commitment what exactly you want to give to yourself. Think positively and be confident. बहुत ज़रूरी है कि इंटरव्यू से पहले जो आपका विजुअलाइजेशन होना चाहिए कि ये बेहतरीन जॉब है यार, और हर क्वेश्चन का आंसर आपको सेटिस्फैक्ट्री देना है। और, अ, मुझे लगता है कि वॉइस आपकी लड़खड़ा सकती है, अ, बहुत सारी चीज़ें, बहुत आपकी जो, अ, ब्रीथ है वो हिल सकती है, बट घबराना नहीं है, अपने आप को काम रखना है, पॉजिटिव रखना है, कॉन्फिडेंट रखना है कि आप फौज के लिए बने हैं और आप फौज लेके रहेंगे। ये क्षणिक आपके बॉडी रिएक्शंस ये नहीं डिसाइड कर देंगे कि आप फौज का हिस्सा बन सकते हैं कि नहीं बन सकते। मुझे लगता है कि ये आपकी पॉजिटिविटी का ही रिजल्ट होगा, कॉन्फिडेंस का ही, जो आपको बेहतर ले जाएगा। थिंक फ्रेंड नॉट फो, ध्यान रखिए the interviewing officer is not a friend, ये भी समझने की कोशिश मत करिएगा। इवन इंटरव्यूइंग ऑफिसर आपको बहुत कंफर्ट क्रिएट करके देगा, बहुत आपसे हंस के मुस्कुरा के बात करेंगे अच्छे फेसेस के साथ, और आपसे बहुत कनेक्ट करने की कोशिश। इसका मतलब ये नहीं कि कोई फ्रेंड है ना कोई आपका दुश्मन है। आपको एक एक्चुअल कैंडिडेट के तरीके फौज आपका क्यों लक्ष्य है और उसके लिए क्या तपस्या आपकी ज़िंदगी में रही, क्या आपके एफर्ट्स रहे, उसको आपको ऑनेस्टी के साथ रिप्रेजेंट करना है। Sit up straight and don't fidget. When you square your shoulder and sit up straight, सही बात है, जब आप स्ट्रेट बैठते हो, अच्छे से बैठते हो, तो जो आपका फ्लो होता है ना वॉइस का, वो कॉन्फिडेंट होता है और एग्जैक्टली आप उस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करते हैं जैसा होना चाहिए। तो you will be also have an appearance of confidence even if you are trembling on the inside. हो सकता है अंदर से आप थोड़ा हिले हुए हों, लेकिन अगर आप, आप स्ट्रेट बैठते हैं, कॉन्फिडेंट बैठते हैं, तो वॉइस में एक क्लैरिटी होती है और मुझे लगता है कि ये बॉडी लैंग्वेज भी आपको मदद करता है। Normalise, don't express about the fact that you are in stress और एंग्जाइटी। कभी-कभी होगा, मैं ये नहीं कहता इंसान ही है, आपकी बॉडी पे फ़र्क पड़ेगा, आप में एंग्जाइटी होगी, आप स्ट्रेस्ड होंगे, पर इसको एक्सप्रेस क्यों करना है? ये एक ऐसी शक्ति आपके अंदर होना चाहिए कि आप उस पर ओवरकम कर सकते हैं। यही तो आपकी पर्सनैलिटी है कि हर विषम से विषम परिस्थितियों में आप कंट्रोल कर। और फौजी ऑफिसर की लाइफ यही है यार, उसके लाइफ में एवरीडे चैलेंजेस हैं। उन चैलेंजेस में ऐसा नहीं कि उसको नहीं डर लगता होगा, उसको नहीं फियर आते होंगे या नहीं एंग्जाइटी होती होगी, बट उन पे कंट्रोल करना, उन पे ओवरकम करना, दैट्स कॉल्ड द फौजी एटीट्यूड ना। और यही रियल हीरो की बात है। तो बिल्कुल नॉर्मलाइज रहिए, रिलैक्स रहिए और बेस्ट तरीके से खुद को प्रेजेंट करिए। तो सातवीं क्वालिटी थी आप नॉर्मलाइज रहेंगे। Focus on your strength and purpose बहुत ज़रूरी है। अमूमन क्या है कि हमारी चिंताएं, हमारी वीकनेसेस ज़्यादा हैं और लोग भी समाज में हमें वही गिना रहे होते हैं बैठ करके। नहीं, मुझे लगता है वो वीकनेसेस इंपॉर्टेंट ही नहीं है, इंपॉर्टेंट आपकी स्ट्रेंथ है, इंपॉर्टेंट आपका पर्पज है, जिस चीज़ के लिए आप जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अपनी स्ट्रेंथ पे काम करिए, स्ट्रेंथ को पहचानिए, अपने लाइफ के पर्पज को आपको समझना ज़रूरी है। वीकनेसेस तो ऑटोमेटिक रिमूव होती हैं जब आपकी स्ट्रेंथ ओवरकम करती है उस पर और बढ़ती जाती है और आप पर्पजली लाइफ में आगे बढ़ रहे होते हैं। तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कि अपनी स्ट्रेंथ एंड पर्पज पे बिल्कुल फोकस्ड रहना है, बहुत ज़्यादा इधर उधर ध्यान नहीं देना है। Breathe and take your time. कभी-कभी ऐसा होगा कि कुछ क्वेश्चंस में आप कंफर्टेबल नहीं होंगे, तो बढ़िया आराम से सांस लीजिए लंबी, थोड़ा सा रिलैक्स होइए, फिर अपनी बात को रखिए। ये ह्यूमन नेचर है और ये चीज़ें बनेगी सिचुएशन और आपको करना है। And accept the fact that mistake will happen. मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है, फौजी अफसर भी होगा तो उससे भी मिस्टेक होगी, कोई भी टास्क होगा, चैलेंज होगा, मिशन होगा, क्या मिस्टेक्स नहीं होंगे? बट मुझे लगता है कि एक्सेप्ट करना चाहिए उस फैक्ट को कि हाँ मिस्टेक मुझसे होगी सर, बट मिस्टेक होने के बावजूद मैं उसको बेहतर करने का और उसको सुधारने का प्रयास करूंगा। तो बेसिकली ये दस, अ, अद्भुत क्वालिटीज़ हैं जो मुझे लगता है कि when you will sit for the interview round that really help you. आज दिल पे हाथ रख के ईमानदारी से आप इसको एक्सेप्ट करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि इनमें से कौन सी ऐसी क्वालिटी है जो आपके अंदर नहीं है और उस पर आप कैसे बेहतर करेंगे खुद को। तो बिल्कुल उस क्वालिटी को इन टेन क्वालिटीज़ में डिफाइन करिए। And it's very genuine journey यार, कोई एकेडमिक का टेस्ट नहीं है बच्चा, आपकी पर्सनैलिटी का है। तो बहुत ईमानदारी से जाके खुद को अच्छे से बस प्रेजेंट करना है, ये दिखाना है कि बिल्कुल आप फौज के लिए जीते हैं और आपका ये वाकई में रियल पैशन है। और मुझे लगता है कि जिस दिन आप इस तरह खुद को प्रेजेंट करेंगे आप रिकमेंडेशन की ओर बढ़ेंगे। और फाइनली रिकमेंडेशन श्योर शॉट के लिए बिल्कुल MKC कैंपस का हिस्सा बनिए, one of the best assessor team के साथ जो एग्जैक्टली इंडिविजुअली आपकी पर्सनालिटी पे फोकस करेंगे, क्योंकि SSB का जो पूरा ट्रेनिंग मॉड्यूल है ये एग्जैक्टली कोई, आ, कहते हैं ना मास ट्रेनिंग प्रोग्राम नहीं है। ये एग्जैक्टली हर इंडिविजुअल पर्सनैलिटी अपने आप में यूनिक है और उसको यूनिक तरीके से वॉच करके डेवलप करने से ही उसको हम बेहतर बना सकते हैं। तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं। मेरे यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, हरियाणा जितने भी बच्चे हैं, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, सबको मैं कहना चाहता हूँ आप बिल्कुल मत घबराइए हिंदी और इंग्लिश को लेकर के। आप MKC कैंपस में SSB प्रोग्राम के लिए आइए, हम आपको वादा करते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसे आप कंफर्टेबल हैं, कि आपके अंदर वो आत्मविश्वास लाएंगे जो एग्जैक्टली आपकी सफलता का सबसे बड़ा कारण बनेगा। तो बिना देरी किए आप कॉल करिए nine six nine six double three double zero double three पर SSB स्पेशल बैचेस के लिए, और इसी तरह अपडेट्स मैं देता रहूँगा। बट आज इन दस क्वालिटीज़ में कौन सी ऐसी क्वालिटी है जो आप में मिसिंग है जिसको आप बेहतर करेंगे, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।